Welcome to Future Zone Academy. आज हम क्लास ट्वेल्थ के मैथमेटिक्स की ओर बढ़ते हैं। मैथमेटिक्स में जो हमारा चैप्टर चल रहा था अवकलन के अनुप्रयोग, आज हम उसी को खत्म करने की कगार पर हैं। इस चैप्टर में आज हम उस टॉपिक की बात करेंगे जिससे आपका क्वेश्चन 100% आता है और आप लोगों को इस अच्छे से कवर करना है, और वो टॉपिक है आपका उच्चिष्ट और निम्निष्ट। ओके, आप लोग ध्यान से देखिए और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखें ताकि आपकी परफॉर्मेंस बेहतर हो सके। और अगर आप हमारे special batch से जुड़ना चाहते हैं तो आप 8755084148 पर संपर्क कर सकते हैं। इस special batch में कैसे पढ़ाया जाता है इसके लिए आप लोग हमारे चैनल Future Zone Academy में एक वीडियो पड़ी है जिसका नाम है ऑनलाइन कैसे पढ़ें, देख सकते हैं। आइए शुरू करते हैं। तो टॉपिक है हमारा उच्चिष्ट एवं निम्निष्ट। तो पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि फलन का महत्तम मान क्या होता है। मान लो हमारे पास कोई फंक्शन है एफ एक्स बराबर साइन एक्स। इस साइन एक्स का मान आप अधिकतम कितना देखते हैं? आप देखते हैं कि इसका मान अधिकतम प्लस एक होता है और न्यूनतम माइनस एक होता है। तो जो इसका मान सबसे ज्यादा होगा उसको हम महत्तम मान बोलते हैं और जो सबसे कम होगा उसको हम क्या बोलते हैं? न्यूनतम मान बोलते हैं। यहाँ तक कोई भी डाउट नहीं है। एक बार और देख लेते हैं। मान लो हमारे पास एक फंक्शन एफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर प्लस एक। आप लोग देखिए एक्स स्क्वायर यानी जो आपका वर्ग होता है उसका मान या तो जीरो होता है या फिर जीरो से क्या हो सकता है, बड़ा हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, बड़ा बहुत ऊंचाई तक हो सकता है, लेकिन जीरो से माइनस नहीं हो सकता। कभी भी किसी भी चीज का वर्ग माइनस एक नहीं हो सकता है। इसलिए हम क्या कह सकते हैं कि इसका एफ एक्स का मान कम से कम कितना होगा, एक होगा, क्योंकि इसका मान जीरो होती है, इसका मान कम से कम कितना होगा, एक होगा। और अधिकतम आप इसका मान ज्ञात नहीं कर सकते हैं। तो आप कह सकते हैं फलन का न्यूनतम मान आपने देखा कि हो सकता है और अधिकतम मान भी हो सकता है। ओके, दोनों पॉइंट बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। आइए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट है हमारा उच्चिष्ट तथा निम्निष्ट। क्या होता है कि कोई अगर फलन हमारे पास ऐसा ग्राफ ग्रहण कर रहा है, मान लो हमारे पास ऐसा ग्राफ ग्रहण कर रहा है, तो इसमें हम देखते हैं, ध्यान रखिए आप लोग, इसमें हम क्या देखते हैं कि ये फलन कहीं ना कहीं सबसे ज्यादा मान ग्रहण कर रहा है। इस सबसे ज्यादा मान को हम क्या बोलते हैं, उच्चिष्ट मान बोलते हैं। और सबसे नीचे वाला मान, जो आपका सबसे नीचे वाला मान होगा उसको हम क्या बोलते हैं, निम्निष्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, निम्निष्ट। ओके, तो जिन बिंदुओं पर हमारा सबसे ज्यादा मान होता है या फिर सबसे कम मान होता है उनको हम चरम बिंदु बोलते हैं। चरम बिंदु या फिर वर्तन बिंदु बोलते हैं। क्या बोलते हैं उनको, चरम बिंदु या वर्तन बिंदु बोलते हैं। आप लोग इस बात को अच्छे से कवर कर लीजिए।
चरम बिंदु, वर्तन बिंदु आपके वो बिंदु होते हैं जो आपके सबसे उच्चिष्ट और सबसे nimnist पॉइंट पर पाए जाते हैं। ओके, यहाँ तक आपकी बात बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। आइए आगे बढ़ते हैं। इसी चीज को अब हम है ना थोड़ा सा क्वेश्चन के द्वारा सीखने का प्रयास करते हैं। देखिए, फलन का उच्चिष्ट तथा nimnist मान ज्ञात करना, आप इसको कैसे ज्ञात करेंगे? एक तो आप पहले अवकलन करके देख लेंगे, फिर आप दूसरा अवकलन करके देख लेंगे। ओके, जब आप पहला अवकलन करके देख लेंगे तो उसके बाद जो आपका मान आएगा, अगर वो मान आपका जीरो से बड़ा आता है, यानी अगर आपने पहले d y upon d x कर लिया और वो मान आपका जीरो से बड़ा आता है, तो आप लोग सीधी सी बात समझिए कि आपका जो फलन का मान है ना वो उच्चिष्ट है। क्या है? उच्चिष्ट, यानी बड़ा होगा। ध्यान रखिए इस चीज को, जब आपका पहला अवकलन होगा और आपका पहले अवकलन का मान जीरो से बड़ा आ रहा है तो समझिए कि आपका जो मान है ना वो फिलहाल उच्चिष्ट है। क्या है? जीरो से बड़ा है तो उच्चिष्ट होगा। अब देखिए ध्यान से, पहला पॉइंट आपका बिल्कुल क्लियर हो गया है। हम सामान्यतः इस टेस्ट का उपयोग नहीं करते हैं और ये हमारा ज़्यादातर सोल्ड भी नहीं होता है। हम क्योंकि हम हाई लेवल की बात कर रहे हैं, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास में जो आपका टॉपिक दिया हुआ है उसके ऊपर इसमें बहुत कम काम करने को मिलता है। हम देखते हैं द्वितीय और उच्चतर विधि। हम ज़्यादातर सारे के सारे क्वेश्चन में ट्वेल्थ क्लास में इसी मेथड को लगाते हैं। तो आइए हम इस मेथड के बारे में देखते हैं क्या मेथड है ये। इस मेथड में ऐसा करना होता है, पहले आपका जो भी आपका y बराबर एफ एक्स दिया होगा, कोई भी फलन होगा आपका, फिर आप d y upon d x ज्ञात करेंगे। डी वाई अपॉन डी एक्स बराबर जीरो रखकर आप x के मान ज्ञात कर लेंगे। किसके? x के मान ज्ञात कर लेंगे। ध्यान से समझिए इस चीज को, x के मान ज्ञात कर लेंगे। फिर आप क्या करेंगे, इसका डी वाई अपॉन डी एक्स का हटके फिर दोबारा से अवकलन करेंगे। जब दोबारा से अवकलन जो भी आपका आएगा उस अवकलन में आप लोग x का मान रखेंगे। जो भी x का मान रखने के बाद आपका मान आएगा, अगर वो मान जीरो से छोटा आता है, जीरो से छोटा आता है तो आपका उस बिंदु पर क्या होगा, उच्चिष्ट मान होगा। क्या मान होगा? उच्चिष्ट मान होगा। उल्टा है, ध्यान रखिए, अगर आपका ज्यादातर मान ज्यादा यानी सबसे ज्यादा मान प्राप्त होना है तो वो आप जीरो से कम पर प्राप्त करेंगे। अगर बराबर आ जाए तो आपका टेस्ट फेल हो जाता है, यानी आप ये तरीका नहीं लगाएंगे, बराबर आपकी क्लास में नहीं आएगा। और अगर आपका जीरो से बड़ा आ जाता है यानी बड़ा जाता है तो आपका क्या होगा, nimnist होगा। क्या होगा? nimnist होगा। ध्यान से समझिए, पहले आपको y बराबर एफ एक्स रख लेना है, फिर डी अपॉन डी एक्स बराबर ज़ीरो कर लेना है, एक्स के सारे मान ज्ञात कर लेने हैं। फिर उसके बाद d square y upon d x square ज्ञात कर लेना है। फिर आप ये एक्स के मान इसमें रखेंगे, रखने के बाद अगर आपका ज़ीरो से छोटा मान आता है तो इस पर उच्चिष्ट होगा, ज़ीरो से बड़ा आता है तो उस पर nimnist होगा, और ज़ीरो बराबर जहाँ ज़ीरो हुआ तो आपका टेस्ट फेल हो जाएगा। ये आपकी क्लास में नहीं आएगा, बस आपको दोनों पर फोकस करना है। आइए कुछ क्वेश्चन देखते हैं और क्वेश्चन के माध्यम से इस चीज़ को समझने का प्रयास करते हैं। ओके, तो लेकर चलते हैं आप लोगों को क्वेश्चन की ओर। तो पहला क्वेश्चन है आपका, फलन एफ एक्स बराबर दो एक्स माइनस एक का स्क्वायर प्लस तीन के उच्चिष्ट और nimnist मान ज्ञात कीजिए। इस क्वेश्चन पर आप फोकस कीजिए, आप लोग देखिए ध्यान से, मैंने अभी ऐसा क्वेश्चन डिस्कस भी किया था। यहाँ पर आप देखिए जो आपका फंक्शन है वो क्या है, एफ एक्स बराबर दो एक्स माइनस एक की पावर दो प्लस तीन है। ध्यान से देखिए इस चीज को। अब आप यहाँ पर एक चीज देख रहे हैं, वो क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर एक वर्ग है। क्या है? एक वर्ग है। और मैंने आपको कहा कि वर्ग का मान या तो जीरो हो सकता है या फिर जीरो से प्लस हो सकता है, लेकिन जीरो से माइनस नहीं होता। तो जीरो से बड़ा यानी इसका आप ज़्यादा से ज़्यादा मान तो ज्ञात नहीं कर सकते, तो आप कहेंगे कि उच्चिष्ट नहीं ज्ञात हो सकता, उच्चिष्ट नहीं ज्ञात किया जा सकता, किया जा सकता। आप देखिए आपने उच्चिष्ट तो नहीं, अब nimnist की बात करें तो nimnist इसका सीधी सी बात है, nimnist इसका कितना होगा, इसका मान जीरो होगा तो nimnist इसका कितना होगा, तो तीन होगा। कम से कम इसका मान जीरो होगा तो इसका मान कितना होगा, टोटली बात है nimnist इसका तीन होगा, होगा नहीं। तो ये क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया है, आपकी प्रॉब्लम बिल्कुल आसानी से हल हो गई है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फलन एफ एक्स बराबर, एफ एक्स बराबर कितना दिया हुआ है, एफ एक्स बराबर दिया हुआ है माइनस मोड एक्स प्लस एक प्लस तीन। ये भी क्वेश्चन आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और पेपर में कई बार पूछा गया है। देखिए इसमें क्या पूछा गया, उत्तम और निम्नतम मान ज्ञात कीजिए। तो आप लोग एक बार देखिए, यहाँ पर फोकस कीजिए इस टॉपिक पर। यहाँ पर ये आपका मोड दिया है, मोड का मान क्या होता है, हमेशा प्लस का होता है, हमेशा क्या होता है, प्लस का होता है। तो जब आप यहाँ पर मान रखेंगे तो प्लस का मान जब बाहर माइनस का लग रहा है तो माइनस हो रहा है, तो इसलिए आप इसका कम से कम मान कितना रख सकते हैं, जीरो। तो जब इसका मान जीरो रखेंगे तो ये आपका जीरो यानी ये मान कितना देगा, तीन। तो ये तो आपका अधिकतम मान होगा, क्या होगा, महत्तम मान, महत्तम मान कह सकते हैं या फिर आप उच्चिष्ट कह सकते हैं। उच्चिष्ट मान इसका कितना होगा, तीन। ध्यान से समझिए क्यों हो रहा है तीन। जब आप यहाँ पर जीरो की बजाय एक रखेंगे तो ये माइनस का एक हो जाएगा, तीन से एक घटकर दो रह जाएगा। आप देखिए अगर आप इसका मान बढ़ाते जाएंगे, जीरो ना रखकर बढ़ाते जाएंगे तो इससे कम होता चले जाएगा। तो अधिकतम मान कितना होगा, तीन। आप इसका न्यूनतम मान ज्ञात नहीं कर सकते क्योंकि न्यूनतम मान इसका कुछ भी हो सकता है, तो न्यूनतम हम ज्ञात नहीं कर सकते हैं। ओके, तो आप लोग दोनों क्वेश्चन को अच्छे से समझ गए होंगे। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और अच्छी तरह समझने का प्रयास भी करते हैं।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका एफ़ एक्स बराबर एक्स की पावर तीन प्लस एक का उच्चिष्ट nimnist मान ज्ञात कीजिए। तो आप ध्यान रखिए आपका एफ़ एक्स बराबर कितना है, एक्स की पावर तीन प्लस एक। ऐसे क्वेश्चन में जहाँ पर आपकी पावर ओड आ जाती है, क्या आ जाती है, ओड, ओड का मतलब विषम आ जाती है, तो आप लोग न तो उच्चिष्ट ज्ञात कर सकते हैं और न ही आप nimnist ज्ञात कर सकते हैं। ओके, आप लोग क्या लिख सकते हैं, एक्स के मान बढ़ने और घटने पर एफ़ एक्स के मान बढ़ते और घटते हैं तो हम जितना चाहे उतना बड़ा प्राप्त कर सकते हैं और जितना चाहे उतना छोटा प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए हम क्या कह सकते हैं कि एफ़ एक्स का मान ज्ञात नहीं हो सकता है। ये क्वेश्चन भी आपका क्लियर हो गया होगा। एक बार दोबारा से रिपीट कर दूंगा। एक्स का मान आप जितना चाहे उतना बढ़ाएंगे तो बढ़ाने के साथ आपका फंक्शन का मान भी बढ़ता चला जाएगा, और एफ एक्स, एक्स का मान आप जितना चाहे उतना घटाएंगे तो आपका एक्स का मान भी घटता चला जाएगा। तो यहाँ पर कोई भी डिपेंडेंसी नहीं है, इसलिए आप इसका उच्चिष्ट और nimnist मान ज्ञात नहीं कर सकते हैं। अब आप यहाँ पर आ जाइए, यहाँ पर आपका एफ एक्स बराबर दिया है कितना, साइन, अंदर फिर आपका ब्रैकेट में दे रखा है साइन एक्स का निम्नतम मान ज्ञात कीजिए। देखिए आप लोग इसका आप क्या करना चाहते हैं, निम्नतम मान ज्ञात करना चाहते हैं, तो इसका आप निम्नतम मान कैसे ज्ञात कर सकते हैं, ध्यान से देखिए आप लोग। आप ऐसा करिए, जब आप इसको निम्नतम मान ज्ञात करना चाहते हैं तो देखिए साइन एक्स है ना यहाँ पर, साइन एक्स का आप अगर मान देखें तो हाईएस्ट तो प्लस एक होता है और निम्नतम यानी कम से कम कितना होता है माइनस एक, तो कम से कम रखें ना माइनस एक, तो माइनस एक आप यहाँ पर रख लीजिए। एफ एक्स बराबर आपका कितना हो जाएगा, साइन यहाँ पर माइनस एक आ जाएगा, ये जो माइनस का आपका चिन्ह बाहर आ जाएगा और ये आपका कितना बचा साइन एक, यही इसका क्या होगा निम्नतम मान होगा, इससे कम इसका मान नहीं हो सकता है। तो आप लोग इस क्वेश्चन को भी अच्छे से कवर कर गए होंगे। कैसे, या आप लोग साइन एक्स का कम से कम मान माइनस एक रखेंगे, माइनस एक ये माइनस चिन्ह आपका साइन में बाहर आ जाता है तो आपका बाहर आने पर माइनस साइन एक बन जाएगा, तो ये भी आपका कवर हो गया होगा। आइए नेक्स्ट पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा फलन के उच्चतम और निम्नतम बिंदु ज्ञात करना। अभी मैंने इस क्वेश्चन के ऊपर डिस्कस भी किया था कि कैसे कैसे अभी करना है, तो मैं आप लोगों को बताऊं। पहले आपको क्या करना है, y बराबर एफ एक्स लिख लेना है, फिर आप क्या करेंगे d y upon d x ज्ञात कर लेंगे जो भी आपका आएगा। फिर आप d y upon d x को जीरो के बराबर रखेंगे और रखने के बाद x के मान ज्ञात कर लेंगे, x के मान ज्ञात करेंगे। ध्यान से समझिए इस चीज को। फिर आप क्या करेंगे, फिर आप d square y upon d x square ज्ञात करेंगे और ज्ञात करने के बाद आपको ये x के मान इसमें रखने हैं। अगर आपका d square y upon d x square का मान जीरो से छोटा आता है तो आपका उच्चिष्ट होगा, और अगर आपका अभी मैंने बताया, अगर आपका क्या होता है d square y upon d x square का मान ज़ीरो से बढ़ाता है तो आपका क्या होता है nimnist, उल्टा होता है यहाँ पर। और अगर आपका d square y upon d x square बराबर ज़ीरो हो जाता है तो आपका टेस्ट फेल हो जाता है, जो कि आपकी क्लास में ना के बराबर होगा। ओके, आइए क्वेश्चन डिस्कस करते हैं इसके ऊपर भी। हम क्वेश्चन लेकर चलते हैं, क्वेश्चन से आपकी जल्दी समझ में आ जाएगा। तो क्वेश्चन आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन मैंने एनसीईआरटी से सेलेक्ट किया हुआ है। क्वेश्चन है आपका एफ एक्स बराबर एक्स की पावर तीन माइनस छः एक्स स्क्वायर प्लस नौ एक्स प्लस पंद्रह। तो उसने क्या बताया इसमें, इसमें बताया कि y के स्थानीय मान, यानी हमें क्या करना है, इसका उच्चिष्ट और nimnist ज्ञात करने में बिंदु ज्ञात करने जिस पर इसका उच्चिष्ट और nimnist मान होता है। तो मैंने क्या किया, पहले इसको y के बराबर मान लिया, फिर मैंने d y upon d x कर लिया, तो कितना हो जाएगा तीन एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स और प्लस के नौ। आप तीन बाहर ले लीजिए, अंदर के एक्स स्क्वायर माइनस कितना हो जाएगा तीन चौक बारह, चार हो जाएगा, और प्लस आपका कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा, प्लस आपका कितना हो जाएगा तीन, तीन हो जाएगा कि नहीं। आपका यहाँ तक बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अभी हमें क्या करना है, इसके गुणनखंड करने हैं। तो यहाँ पर आप इसके गुणनखंड कितने कर सकेंगे, एक्स माइनस तीन एक्स माइनस एक। मैंने गुणनखंड थोड़ा डायरेक्टली कर लिया, आप बिल्कुल भी कंफ्यूज ना हो। आगे बढ़ते हैं। अब आपको क्या करना है, माना आपका d y upon d x बराबर जीरो, मैंने कहा अभी जीरो के बराबर रखने हैं, तो आपका क्या हो जाएगा तीन एक्स माइनस तीन और एक्स माइनस एक बराबर जीरो क्या होगा, एक्स का मान एक तो तीन आ गया, एक आपका एक्स का मान कितना आ गया एक आ गया है। अब आपके दोनों बिंदु ज्ञात हो गए हैं। अब आपको क्या करना है, आपको निम्नतम और उच्चिष्ट मान ज्ञात करने हैं, यानी आपको क्या करना है, उच्चिष्ट और nimnist मान ज्ञात करने हैं। तो आप लोग देखिए, आप लोग दोनों तरीके से ज्ञात कर सकते हैं। एक तो मैंने आपको कहा कि आप दोबारा से अवकलन करिए, वहां से ज्ञात कर सकते हैं, लेकिन अगर आप सिंपल एक बार अवकलन से भी ज्ञात करना चाहते हैं तो उससे भी हो सकते हैं। तो पहले हम सिंपल से ही करने का प्रयास करेंगे। तो हम क्या करेंगे, अतः उच्चिष्ट व nimnist x बराबर तीन व x बराबर एक पर होंगे। अब आप एफ एक्स का मान रखिए, यानी कितना था एफ एक्स का मान, x की पावर तीन माइनस छः एक्स स्क्वायर प्लस नौ एक्स प्लस पंद्रह। जो आपका तीन है, तीन रख कर देख लीजिए, तीन आप जैसे रखेंगे, तीन की पावर तीन सत्ताईस माइनस छः गुणा नौ और फिर आपका नौ गुणा तीन और प्लस आपका कितना हो जाएगा पंद्रह। आप जब कैलकुलेट करेंगे तीन रखकर तो कैलकुलेशन आपकी कितनी हो जाएगी, देखिए सत्ताईस नमचे की चौवन, नौ तिया सत्ताईस, फिर आपका प्लस पंद्रह, तो ये तो आपके कट गए, तो बचा आपका कितना पंद्रह। अब आप है ना उसके बाद आप कितना रखिए, आप एक रखिए, एक रखिए आप, एक की पावर तीन एक हो जाएगा, छः गुणा एक हो जाएगा और प्लस आपका नौ हो जाएगा, प्लस पंद्रह हो जाएगा। नौ देखिए आप लोग, नौ और एक दस, दस और पंद्रह पच्चीस माइनस छः, तो आपका मान कितना आ जाएगा उन्नीस आ जाएगा। जो आपका महत्तम यानी उच्चिष्ट मान होगा वो तो ये होगा उन्नीस, और जो आपका निम्न मान होगा वो कितना होगा पंद्रह। आप लोग एक और बात याद रखिए, यहाँ पर मैं आपको एक कॉन्सेप्ट बताना चाहता हूँ, वो कॉन्सेप्ट आपका ये है कि जो आपका उच्चिष्ट और nimnist होता है ना, वो हमेशा d y upon d x बराबर ज़ीरो पर होता है। तो आपको जो बिंदु मिलेंगे जहाँ पर आपका उच्चिष्ट मान होगा और nimnist मान होगा, वो d y upon d x बराबर ज़ीरो पर होगा। तो आपको क्या करना है, ज़ीरो रखकर जो एक्स के मान निकाल गए हैं उनके मान चेक कर लेने। जो आपका अधिकतम मान होगा वो तो आपका क्या होगा, उच्चिष्ट होगा, और जो आपका न्यूनतम मान होगा वो आपका क्या होगा, nimnist होगा। दरअसल हम है ना अभी दूसरे वाले टेस्ट की बात नहीं कर रहे हैं, अभी हम सिंगल इसी से निकालने का प्रयास कर रहे हैं, यानी d y upon d x बराबर ज़ीरो से करके निकालने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर हम दूसरा भी लगा सकते थे, यानी दोबारा अवकलन करके मान रखकर भी निकाल सकते थे। फिलहाल तो आप क्या करिए, एक बार अवकलन करिए, अवकलन करने के बाद इस बिंदु को रख कर देखिए, इस बिंदु को रख कर देखिए, जिस पर आपका अधिकतम मान होता है तो वो आपका अधिकतम होगा, और जिस पर आपका न्यूनतम मान होता है वो आपका क्या होगा, न्यूनतम होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एफ एक्स बराबर एक्स माइनस दो की पावर चार, एक्स प्लस एक की पावर तीन के लिए उच्चिष्ट बिंदु और nimnist बिंदु ज्ञात कीजिए। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर आपका एफ एक्स बराबर लिख लेंगे कितना, एक्स माइनस दो की पावर चार, एक्स प्लस एक की पावर तीन, ये वाई के बराबर है। फिर आपको मैंने कहा कि आप डी वाई पॉइंट एक्स ज्ञात करेंगे तो चार आपका शुरू में रहेगा, एक्स माइनस दो की पावर तीन आ जाएगी, ये आपका सेम रह जाएगा। फिर आप प्लस का निशान लगाएँगे, फिर आपका पहले पहले वाला सेम रहेगा, दूसरे वाले का आपका अवकलन हो जाएगा तीन एक्स प्लस एक की पावर दो। अब आपको क्या करना है कि ये जीरो के बराबर रखना है, तो पहले मैं थोड़ा सा हल कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए आप लोग, यहाँ पर x minus दो की पावर तीन और x plus एक की पावर कितना दो, कॉमन आ रहा है तो अंदर कितना बच जाएगा आपका चार एक्स प्लस एक बच जाएगा। और फिर ये देखिए, ये तो मैंने चार एक्स प्लस एक बचा दिया, और फिर यहाँ पर प्लस का निशान हो जाएगा और एक्स माइनस दो बच जाएगा और कितना तीन बच जाएगा। अब आपका जो बचा थोड़ा सा इसको हल कर लेते हैं, तो कितना हो जाएगा एक्स माइनस दो की पावर तीन हो जाएगा, एक्स प्लस एक की पावर दो हो जाएगा, और यहाँ पर आप देखिए ये हो जाएगा आपका चार एक्स प्लस चार प्लस तीन एक्स माइनस छः। तो थोड़ा सा और हल कर लेते हैं, एक्स माइनस दो की पावर तीन, एक्स प्लस एक की पावर दो, यहाँ पर हो जाएगा आपका चार तीन सात एक्स और माइनस कितना बचेगा दो। मैंने कहा कि आप डी वाई पॉइंट एक्स को जीरो के बराबर रखेंगे, तो मैंने डी वाई पॉइंट एक्स बराबर आपका जीरो रखा। जीरो रखने पर आप देखिए ये मान आपके जीरो हो जाएँगे, एक्स माइनस दो की पावर तीन, एक्स प्लस एक की पावर दो, और फिर आपका सात एक्स माइनस दो की पावर सॉरी बराबर जीरो। या तो आपका एक्स का मान कितना होगा दो, या फिर आपका एक्स का मान माइनस एक, या फिर आपका एक्स का मान दो बटे सात होगा। अब आपके तीन मान आए हैं। मैंने आपको कहा कि आप लोग चेक करेंगे कि कहाँ कहाँ पर आपका मान अधिकतम प्राप्त हो रहा है, तो आप इसके लिए क्या करेंगे, सारे सारे मान रखेंगे तो आपका मान कहाँ कहाँ पर कितना होगा, तो देखते हैं।
तो आप क्या करेंगे, आप लोग यहाँ पर ये जो आपका फ़ंक्शन है, इसमें बिंदु रखने का प्रयास करेंगे। तो पहले मैं यहाँ पर दो रख देता हूँ। तो एफ़ एक्स का मान देखिए, आप दो का मान कितना आ रहा है। तो ये दो जब आप रखेंगे तो इसका मान ज़ीरो हो जाएगा। कितना हो जाएगा? ज़ीरो। यहाँ पर इसका मान कितना हो जाएगा? ज़ीरो। देखिए आप लोग दो रखते इसका मान ज़ीरो हो जाएगा। फिर आप यहाँ पर देखिए एक रखते भी इसका मान कितना हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा। फिर आप बचा आपका कितना? दो बटे सात। तो यानी आप दो बटे सात रखेंगे तो आपका मान कितना हो जाएगा? दो बटे सात रखने पर देखिए ये हो जाएगा आपका दो बटे सात माइनस दो की पावर चार और यहाँ पर दो, बस यही है आपका है जो भी उच्चिष्ट और nimnist, तो आप कह सकते हैं। तो आपका जो भी उच्चिष्ट और nimnist है वो यही बिंदु होगा। ओके, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बेसिकली मैं आपको बताऊँ कि जो जो आपका फॉर्मेट मैं बता रहा हूँ ये आपका बोर्ड्स में बहुत कम बार पूछा जाता है, लेकिन आपका एक पॉइंट है, एक फॉर्मेट है, आप इस फॉर्मेट को समझने का प्रयास जरूर करें। आइए नेक्स्ट फॉर्मेट की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट फॉर्मेट आपका नेक्स्ट वाली वीडियो में आएगा, और आप लोग अगर वीडियो को ध्यान से देखकर एंजॉय करते हैं तो आप वीडियो को लाइक भी करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you.